नमस्कार दोस्तों जै मातादी स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों जोति शास्त्र में भगवान हनुमान जी को संकट मूचक कहा जाता है जिहां दोस्तों भगवान हनुमान जी अपने भक्तों के सभी कष्ट दुख और संकड बहुत जल्दी हरने वाले देव माने जो भी भक्त भगवान हनुमान जी की सच्चे मन से पूजा राधना करता है भगवान हनुमान जी उसकी सभी मुराद बहुत ही जल्द पूरी कर देती हैं। भगवान हनुमान जी के आगे और शाम के वक्त भगवान हनुमान जी के आगे घी का दीपक चला लेना है। दोस्तों यदि आप सिर्फ इतना कर लेती हैं तो भगवान हनुमान जी की असीम कृपा आप पर निरंतर बनी रहती है। ऐसे में दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको उन भागिशाली राश्यों के बारे में बताने वाली हैं जिन पर अब हो चुकी है भगवान हनुमान जी की विशी इश्क्रिपा जी हैं दोस्तों आपकी जानकरी कले बता दें कि आज राद 12 बजे के बाद ग्रह गोचर और नक्षत्रों की ऐसी सिती बन रही है आपकी जानकरी कले बता दें कि आज राद 12 बजे के बाद ग्रह गोचर और नक्षत्रों की सिती में कुछ ऐसे बड़े बदलाव होने जा रही हैं जो कि कुछ विशेश राशी वालों के लिए बहुती ज्यादा शुब और फलदाई रहने वाली हैं दरअसल दोस्तों आज राद मंगल देव अपना राशी परिवर्तन कर रही हैं मंगल देव का राशी परिवर्तन आज राद 12 बजे होने जा रहा हैं और दोस्तों जैसे ही मंगल देव अपना राशी परिवर्तन करेंगे वैसे ही भगवान हनुमान जी की शुब दृष्टी कुछ विशेच राशी वालों पर पढ़ जाएगी जिससे कि अब इन राशी वालों का भाग युदय होना तो तहे है दोस्तों यदि आप भी जानना चाहते हैं कि आपकी राशी इसमें है या नहीं तो इस वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें साथी साथ वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्ची मन से जै हनुमान जै सियराम जरूर लिख दे भगवान हनुमान जी की असीन क्रिपा आप पर बन जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आपको हम बताना चाहेंगे कि इन राशी वाले लोगों के यूपर अब भगवान बजरंग बली की विशेश क्रिपा दृष्टी सब से अधिक बने रहेगी बजरंग बली का नाम लेकर ये राशी वाले जो भी कारे करेंगे उस कारे में आपको सफल होने से अब कोई भी नहीं रोक सकता आपको अपने घर में सबसे ज्यादा अपने बड़े भाई का सपोर्ट मिलेगा जिससे कि आप समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में भी काम्याब रहेंगे दोस्तों की साथ आपको अच्छानक यात्रा इस दोरान करनी पड़ सकती है यात्रा करना आपके लिए जोरान लाब दायक रहेगा हलाकि अपने स्वास्त का आप इस दोरान विशेश रूप से खयाल में रखिए यात्रा करते समय वाहन आप साथधानी पूर रख चलाए दोस्तों इस दोरान आपको केवल एक साथधानी का खयाल रखना है कि आपको किसी के साथ भी विवाद में नहीं पढ़ना जी हाँ दोस्तों अपनी वाणी पर आपको ये जोरान सयम रखना है और छोट-छोड़ी बातों को आपको नजरन्दास करना है और उसकी पीछे आपको और किसी के साथ आपको लड़ाई जगडा नहीं करना क्योंकि तीन राशिया है मेश राशी विश्व राशी और तुला राशी बताना चाहेंगे कि इन राशी वालों के घर में यद सुक समरिद्धी और धन का अगमन होगा आपके लिए आने वाला समय बेहदी शुब रहने वाला है आपको सफलता के मार्ग हासल होंगे वहवाहे के जीव बन रही है आर्थिक वर्ग के लोगों को इस दोरान सफलता मिल सकती है सभी धन संबंदित समस्या आपकी इस दोरान बजरंग बले की कृपा से अचानक से खतम हो जाएंगे लाब दायक परडाम की आपको प्राप्ती होने वाली है आपको अपना सच्छा प्यार मिलने की प सिंग राशी, कन्या राशी और मिथुन राशी बताना चाहेंगे कि इस दोरान आपको व्यापार वन नौकरी पेशा के सफलता प्राप्त होने वाली है आपके लिए आने वाला समय बेहदी ज्यादा शुब रहने वाला है आपके जीवन में चल रही बुरी परसितिया बद जीवन आपका सुखन रहेगा सभी धन संबंदित समस्या आपके अचानक से खतम हो जाएंगी लाब दायक परड़ाम की आपको प्राप्तियब होने वाली है आपको अपना सच्चा प्यार मिलने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों अंतिन तीन राशिया है धनो राशी मकर राशी और कुम राशी बताना चाहेंगे कि आप लोगों के लिए आने वाला समय बहती ज्यादा शुब और फलदाई रहने वाला है भगवान बजरंग बली की स्यापा से आपको आने वाला समय बहुत स्यारा हो जीवन साथी के कारिया में आपको उन्नति मिलेगी कि डूबी हुई रकम वापस आपको प्राप्त हो सकती है व्यापारियों को व्यापार में अच्छा फाइदा प्राप्त होगा आप लोगों को कोई बड़ा धनलाब भी हो सकता है आपको अपना सच्छा प्यार मिलने की अब पूरी-पूरी संभावना नजर आ रही है दोस्तों अगर आप भी भगवान हनुमान जी करपा पाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में जै हनुमान जरूर लिख दे हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कर दे और इसे अपने वाटसैप और फेस्बुक पर शेयर कर दे